अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a card reading. इस वीक की Pick a card reading का टॉपिक है क्या आपके partner आपके साथ लॉयल हैं। तो किसी भी रीज़न की वजह से अगर आपके मन में ये ख्याल आ रहा है कि पता नहीं you know आपके partner आपके साथ लॉयल हैं या नहीं हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने यहाँ पे तीन पाइल्स हैं। इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करके आप इसी सवाल के जवाब को जान सकते हैं। तो पाइल सिलेक्शन के लिए यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is birth month. तो सबसे पहले इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देख लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट पाइल में हमारे पास Green Pyramid है, सेकेंड पाइल में हमारे पास White Crystal है एंड थर्ड पाइल में हमारे पास है Yellow Crystal. तो आप आंखें बंद करके अपने partner के बारे में सोचें, इस relationship को विजुअलाइज करें और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है या फिर सबसे पहले दिखता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। बहुत सारे लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखते हैं मैम इंट्यूटिवली बड़ा मुश्किल होता है। तो मुश्किल इसीलिए होता है क्योंकि जब आप आंखें खोलते हैं ना, आप एनालाइज करना शुरू कर देते हैं, आप बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं। और अगर आप आंखें खोलते ही जो भी पाइल या फिर जो भी क्रिस्टल आपको सबसे पहले दिखता है आप उसको चूज़ कर लेते हैं तो फिर आप कंफ्यूज नहीं होते हैं, राइट पाइल को चूज़ कर पाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो हमारे पास बर्थ मंथ का भी ऑप्शन है। तो अगर आपका मंथ, आपका बर्थ सॉरी जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में हुआ है, आपके लिए Pile 1 है। अगर आपका बर्थ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी एक मंथ में हुआ है, आपका, आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपका बर्थ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में हुआ है, आपके लिए Pile 3 है। I hope कि आपने पाइल को चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. और ये एक Timeless reading है, तो जब भी, भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, इस रीडिंग में आपके सवाल का जवाब आपको मिल सकता है। तो चलिए जी देखते हैं कि कार्ड्स क्या कहते हैं। अगर आपने Pile 1 यानी कि Green Pyramid को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके partner आपके साथ लॉयल हैं या फिर नहीं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि पीछे या अभी भी कुछ Pile 1 के लिए हो सकता है आपके और आपके partner के बीच में किसी भी लेवल पे कॉन्फ्लिक्ट रह रही है।
ये कॉन्फ्लिक्ट सब पाइल वन के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि partner के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली आर्ग्यूमेंट हो रहे हैं। फिर से कहूँगी किसी भी तरीके की एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज कुछ टाइम से या फिर अभी आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी ब्लॉक्ड you का कार्ड कहता है या तो किसी भी लेवल पे वो आपको इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, उतना ज़्यादा अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं या फिर उतना ज़्यादा आपसे बातचीत नहीं कर रहे हैं, इंटरैक्ट नहीं कर रहे हैं, या फिर कुछ पाइल वन के लिए, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कुछ पाइल वन के लिए हो सकता है या तो आपने उनको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया या फिर उन्होंने आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ब्लॉक्ड you के कार्ड को हम लिटरली नहीं लेंगे, कुछ के लिए लिटरल हो सकता है लेकिन अदरवाइज फिर से कहूँगी हो सकता है कि एक डिस्टेंस, एक गैप आप दोनों के बीच में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आ रहा है। और देखिए जब भी, भी ऐसा होता है relationship में सबसे पहला थॉट आता ही ये है कि कोई और तो उनकी लाइफ में नहीं आ गया। और अगर ये थॉट आपके मन में आ रहा है तो कहीं आप रॉन्ग भी नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे डेट, राइडर एंड फिश के कार्ड किसी इंसान के आने की उनकी लाइफ में बात करते हैं। पर देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको चीट कर रहे हैं या फिर वो डिसलॉयल हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि कोई इंसान हमारे में बहुत इंटरेस्ट लेने लगता है या फिर हमारी तरफ अट्रैक्ट भी हो रहा होता है या फिर उसके मन में हमारे लिए feelings आ जाती हैं और जब वो इतना इंटरेस्ट दिखाते हैं तो हम भी बड़े एक फ्रेंडली वे में उनके साथ बातचीत करनी शुरू कर देते हैं या फिर हमें भी अच्छा लगता है, या कितनी बारी you know थोड़ी सी flirting in a healthy way हम भी करने लगते हैं। और इसका मतलब देखिए अगेन कहूँगी ये नहीं होता है कि चीटिंग हो रही है, but yes flirting beyond the point is not acceptable. और कुछ ऐसा ही आपके partner के लिए मुझे रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि उनकी तरफ से क्या है मैं और अभी कार्ड्स को देखूंगी तो ज़्यादा कंफर्म होगा, बट येस कोई उनकी लाइफ में आया है और वो इंसान उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है या फिर उस इंसान के मन में फीलिंग है या फिर एक फ्रेंडली कनेक्शन ही हो सकता है जिसमें वो ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। देखिए डेट के कार्ड में लिखा हुआ है मीटिंग समवन न्यू, तो कोई नया इंसान उनकी लाइफ में आया है या फिर वो किसी नए इंसान से मिल रहे हैं। राइडर का कार्ड कहता है न्यू लवर अराइवल, तो फिर से देखिए ये कार्ड भी किसी इंसान के आने की बात करता है या फिर किसी इंसान से किसी लेवल पे कनेक्ट करने की बात करता है। फिश का card spiritual soul connection and flirtation की बात करता है, तो हो सकता है कि स्पिरिचुअल लेवल पे वो उनसे कनेक्ट हो रहे हैं या फिर देखिए एक सोल कनेक्ट वो महसूस कर रहे हैं। अब सोल कनेक्ट करने का मतलब रोमांटिक love नहीं होता है, you should be very clear about that. कभी-कभी किसी से मिलके ऐसे लगता है कि शायद कोई पिछले जन्म का नाता है, इन अ वेरी फ्रेंडली वे भी हो सकता है और अदरवाइज भी हो सकता है, you know platonic love भी हो सकता है। फिर से कहूँगी इसका मतलब ये नहीं होता है कि रोमांटिक love है या फिर बहुत एक प्यार मोहब्बत रोमांटिक तरीके से है।
तो उनकी लाइफ में कोई इंसान आया है, किसी से वो कनेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं और हो सकता है उन्हें बहुत अच्छा भी लग रहा है और हो सकता है कि इस चीज़ को आप जानते हैं और इसीलिए आपके मन में थॉट भी आ रहा है कि कहीं चीट तो नहीं कर रहे हैं, लॉयल हैं या नहीं हैं। तो देखिए बाकी के कार्ड्स को अगर हम देखें तो सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मैग्नीफायर और ये कार्ड कहता है take a closer look, things are not what they seem, analyse. तो देखिए ये मुझे लगता है कि आंसर है आपके सवाल का या क्रक्स है इस relationship का, जहाँ पे कार्ड आपको कह रहा है कि थोड़ा सा नज़दीक जाके अच्छे से चीज़ों को समझें, क्योंकि जैसे चीज़ें आपको दिख रही हैं वैसी नहीं हैं। और यहाँ पे देखिए टेकिंग नोट्स का कार्ड भी आपको और ज़्यादा चीज़ों को समझने की बात करता है। नोट डाउन करना मतलब आप ऑब्जर्व करें हर चीज़ को, थोड़ा सा माइंड में नोट डाउन करें कि ये रियल है भी या नहीं है, या फिर कुछ चीज़ें हो रही हैं उनके बेसिस पे आपका माइंड एजम्पशन बना रहा है और आप you know अपने माइंड में चीज़ों को बहुत बड़ा कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए हार्ट विद अ की का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि वो थोड़े से फ्लर्टेशियस टाइप के हैं या फिर जल्दी लोगों से कनेक्ट करते हैं, जल्दी you know एक हार्ट टू हार्ट उनका कनेक्शन हो जाता है और कहीं इस बारी ऐसा ही कुछ हुआ है और आपके मन में डाउट आ रहा है, आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि वो जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाहते हैं। यहाँ पे द एम्परर का कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आपके साथ अपने relationship में लाना चाहते हैं और बहुत सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को करना चाहते हैं। हो सकता है कि ये जो नया इंसान उनकी लाइफ में आया है इसकी वजह से बहुत हैपहैजर्ड हो गई हैं चीज़ें, बहुत उथल-पुथल हो गई हैं और कहीं वो बहुत ही डिसिप्लिन के साथ इन सब चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, इन सब चीज़ों को करेक्ट करके इम्प्रूव करना चाहते हैं। बहुत ही एक कॉन्फिडेंस के साथ वो आपके साथ अपने relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन कहीं उस तरीके से नहीं लेकर जा पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए हार्ड टू फिगर आउट का कार्ड कहता है कि या तो उनको समझ में नहीं आ रहा कि कैसे इस प्रॉब्लम को, इस रिडल को सॉल्व करें, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत ही मुश्किल है इस इंसान को फिगर आउट करना कि इसके मन में क्या है। और कहीं देखिए इसी तरीके की एनर्जीज या तो अभी रह रही हैं या फिर हो रहा है। और फिर से कहूँगी हार्ड टू फिगर आउट का कार्ड कहता है या तो कुछ इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं और उनको सॉल्व करने की वो पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनको समझ में नहीं आ रहा कि इस प्रॉब्लम को आखिर वो कैसे सॉल्व करें। यहाँ पे प्रॉमिसेस का कार्ड कहता है मन ही मन वो आपके साथ प्रॉमिस करना चाहते हैं और उस प्रॉमिस को निभाना चाहते हैं।
यहाँ पे एंकर का कार्ड भी कहीं आपके साथ एक लॉन्ग टर्म relationship वो चाहते हैं और ये कार्ड अगेन मैं कहूँगी कहता है कि वो हमेशा के लिए आपका साथ अपनी लाइफ में चाहते हैं, हमेशा के लिए आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं, कहीं स्टेबिलिटी आपके साथ इस relationship में चाहते हैं, आपके साथ प्रॉमिसेस करना चाहते हैं, उन प्रॉमिसेस को निभाना चाहते हैं और फिर से देखिए जो भी इशू है उसको सॉल्व करना चाहते हैं। हो सकता है पाइल वन कि आप उतना ना कोऑपरेट कर रहे हों, उनको ऐसा लग रहा है कि आप उतना नहीं उनको समझ पा रहे हैं, क्योंकि टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहीं you know चीज़ों के आगे ना बढ़ने की बात करता है और इसका रीज़न यही होता है कि दो लोग एक दूसरे को नहीं अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, कहीं you know same page पे नहीं है, उनका थॉट प्रोसेस अलाइन नहीं है, बहुत ज़्यादा एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है और साथ ही साथ कहीं पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस आपको उनके ऊपर नहीं आ पा रहा है या फिर उनको खुद पे या आप पे नहीं आ पा रहा है कि आप उनको समझेंगे या नहीं समझेंगे और इसीलिए बहुत एक प्रेशर, बहुत एक बर्डन महसूस कर रहे हैं। क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो इस प्रेशर को कहीं ऑफलोड करके फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। तो आपके सवाल का जवाब यही है कि no, they are not cheating you and yes they are loyal with you. फिर से कहूँगी वो आपके साथ लॉयल हैं, आपके साथ चीटिंग नहीं कर रहे हैं। ये एक सिचुएशन है जिसको हैंडल करने की ज़रूरत है, चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। तो ये था पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पाइल टू यानी कि White Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ फरवरी, मई, अगस्त, नवंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके partner आपके साथ लॉयल हैं या नहीं हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं king of pentacles, knight of pentacles and queen of pentacles. और ये तीनों ही कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल के लिए अगर देखें तो आपके partner काफ़ी कमिटेड, काफ़ी लॉयल, काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक दिखते हैं और कहीं उनके लिए मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें या फिर प्रोफेशनल फ्रंट करियर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड देखिए यहाँ पे एंगेजमेंट रिंग का कार्ड कहता है हो सकता है कि आपका relationship या तो बहुत पुराना है यानी कि काफ़ी सालों से आप एक दूसरे को जानते हैं, या फिर काफ़ी सालों से आप लोग एक दूसरे के साथ relationship में हैं, या फिर बहुत you know serious आप दोनों का relationship है यानी कि शादी, एंगेजमेंट या फिर लिव इन की बात चल रही है, या फिर you know engagement हो गई है, शादी होने वाली है या लिव इन में आप लोग रहते हैं। एंगेजमेंट रिंग का कार्ड एक कमिटेड relationship होने की बात करता है और कहीं इसी तरीके का relationship आप दोनों के बीच में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए आपका सवाल है कि क्या वो लॉयल हैं या नहीं हैं, तो यहाँ पर Bed, girl with the snake and whip के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि कहीं एक फिजिकल इंटीमेसी उनकी आपके अलावा किसी और के साथ है। देखिए यहाँ पे विप का card love based on sex की बात करता है और गर्ल विद द स्नेक का कार्ड कहीं नार्सिसिस्ट वाली एनर्जीज की बात करता है। बेड का कार्ड तो लिटरली you know एक सेक्सुअल इंटीमेसी की बात करता है। तो किसी के साथ सेक्सुअल इंटीमेसी या फिर एक फिजिकल इंटीमेसी उनकी रह रही है और अगर ये है तो फिर वो आपके साथ लॉयल तो है नहीं। यानी कि ये तीनों ही कार्ड्स इस चीज़ को की तरफ इंडिकेट कर रहे हैं कि वो आपके साथ लॉयल नहीं हैं। कहीं you know जितने वो सरफेस लेवल के लिए कमिटेड दिखते हैं या फिर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो सकते हैं लेकिन उतने कमिटेड नहीं हैं। या फिर देखिए कितनी बारी मैंने देखा है अपनी रीडिंग्स में कि बंदा बड़ा कमिटेड होता है partner के लिए, लेकिन उसके अलावा भी, इसके अलावा भी कोई और उनकी लाइफ में होता है जिसके साथ उनकी फिजिकल इंटीमेसी होती है या फिर एक कैजुअल relationship होता है। तो कुछ ऐसा सा ही आपके partner की तरफ से भी रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे ग्रिम रीपर का कार्ड कहता है कि कुछ पाइल टू को हो सकता है इस चीज़ के बारे में पता है और वो किसी लेवल पे relationship को ख़त्म करना चाह रहे हैं, relationship को एंड करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको नहीं भी पता है। Putting thoughts in my mind का कार्ड कहता है कि जो वो कहते हैं वो आप मान लेते हैं या फिर जो you know आप कहते हैं आपको ऐसे लगता है कि वो आपकी सारी बात सुनते हैं, आपके हिसाब से चलते हैं। हो सकता है चलते भी हों बट आपके अलावा कोई और उनकी लाइफ में है। और देखिए यहाँ पे लेटर का कार्ड कहता है कि उनकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी स्ट्रांग है, उनकी कन्विंसिंग पावर इतनी स्ट्रांग है कि जब भी इस तरीके की कोई आप बात करते हैं वो इस तरीके से आपको कम्युनिकेट करते हैं, वो इस तरीके से आपको कन्विंस करते हैं कि आप फिर किसी और चीज़ के बारे में सोच ही नहीं पाते। Putting thoughts in my mind का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि जो वो कहते हैं उसको लिटरली आप मान लेते हैं, उसको लिटरली आप ले लेते हैं। और यहाँ पे देखिए मैजिशियन रिवर्स का कार्ड भी कहीं बहुत एक मैनिपुलेटिव, बहुत एक you know diplomatic तरीके से चीज़ों को डील करने वाली एनर्जीज की बात करता है और ये आपके partner के लिए रहता हुआ दिख रहा है। तो इन्हीं सब कार्ड्स को अगर मैं देखूं तो कहीं देखिए उनकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत बहुत ज़बरदस्त है और कहीं उनकी बातों में आप आ जाते हैं या फिर उनकी बातों से आप इतने इम्प्रेस हो जाते हैं कि आपके मन में डाउट्स आते भी हैं तो आप उनको इग्नोर कर देते हैं, आप उन पे अटेंशन नहीं देते हैं और वो इस तरीके से आपको कन्विंस कर देते हैं, इस तरीके से आपको चीज़ें प्रेजेंट करते हैं कि आपको लगता है कि आप ही गलत हैं और कहीं आपको ही एक गिल्ट वाली फीलिंग होनी शुरू हो जाती होगी कि आप कितने ख़राब हैं, उनके ऊपर डाउट करते हैं, देखो ये तो कितने अच्छे हैं और ये तो बहुत ही प्रैक्टिकल हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे king of pentacles, queen of pentacles, reverse knight of pentacles के कार्ड कहते हैं कि सरफेस लेवल के लिए बड़े प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक और बड़े रिस्पॉन्सिबल, हर चीज़ को तरीके से करना, हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, इस तरीके की उनकी एक नेचर या एटीट्यूड रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं इन्हीं चीज़ों को देखकर आपके मन में जो डाउट आता है उसको आप बहुत ज़्यादा नहीं एक्सप्लोर कर पाते हैं या फिर उसको लेकर आप उतना ज़्यादा you know attentive नहीं हो पाते हैं, अलर्ट नहीं हो पाते हैं। यहाँ पे शील्ड का कार्ड कहता है कि वो इस relationship को बचाने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन कहीं देखिए आपके साथ लॉयल नहीं है। शील्ड का कार्ड कॉशियस की बात करता है, कहीं विड्रॉन की बात करता है, गार्डेड की बात करता है, तो कहीं एक you know guard सा वो रखते हैं। जैसे आपको ऐसे लगता होगा कि कोई चीज़ छुपा रहे हैं या फिर अपनी पर्सनल स्पेस में बहुत ज़्यादा नहीं आने देते हैं, तो कुछ ना कुछ हिंट तो आपको हो रहा है। और जब हम किसी को love करते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने एंगेजमेंट रिंग के कार्ड के हिसाब से आपको बताया कि काफ़ी पुराना relationship रहता हुआ दिख रहा है और काफ़ी पुराना नहीं भी है तो सीरियस ज़रूर ये relationship है। तो हम अपने partner को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं और हमें उनके बिहेवियर से, एटीट्यूड से आइडिया तो मिल जाता है, लेकिन हम कभी-कभी बहुत प्यार कर रहे होते हैं या फिर जैसे कि उनके बारे में मैंने अभी बताया, कम्युनिकेशन स्किल बहुत उनकी स्ट्रॉन्ग है, कन्विंसिंग पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्मार्ट हैं, बहुत ज़्यादा you know manipulative हैं, डिप्लोमेटिकली चलते हैं कि आप उनको पकड़ ही नहीं पाते हैं या फिर आप अ, उनकी बातों में आ जाते हैं। और यहाँ पे इन इट टू स्कोर का कार्ड कहता है कि जब वो कोई भी चीज़ करते हैं तो बस उनका मकसद होता है मुझे ये जीतनी है, मुझे इसमें सक्सेस चाहिए ही चाहिए है, चाहे फिर वो आप हों, आपके साथ relationship हो। और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि वो इस relationship में हैं। डे ड्रीमिंग एंड ड्रेन के कार्ड्स कहते हैं कि आप हो सकता है किसी लेवल पे जानते हैं, बहुत ड्रेन्ड फील कर रहे हैं, या फिर ये उनकी भी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे उनको भी इस चीज़ का एहसास है कि वो ठीक नहीं कर रहे हैं और कहीं वो ड्रेन्ड अपने मन में होते हैं, वो परेशान अपने मन में होते हैं। और यहाँ पे डे ड्रीमिंग का कार्ड कहता है कि आपको बहुत एक हसीन हसीन सपने दिखाते हैं या फिर बहुत एक इमोशनल लेवल पे आपसे बात करते हैं या you know इस तरीके से आपको फिर से मैं कहूँगी ख्वाब दिखाते हैं, इस तरीके से आपसे बात करते हैं कि आप उनकी बातों में आ जाते हैं।
और अदरवाइज़ देखिए अगर हम देखें तो आपके साथ वो कमिटेड रहते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ वो हमेशा के लिए रहना चाहते हैं, लेकिन कहीं एक फ़िज़िकल इंटीमेसी उनकी आपके अलावा बाहर भी किसी के साथ हो रही है और ज़ाहिर सी बात है इसको हम चीटिंग कहेंगे। और इसके हिसाब से यस आपके partner आपको चीट कर रहे हैं। यहाँ पे माउंटेन का कार्ड कहता है कि इनके साथ अगर आप relationship में आगे बढ़े तो it it is going to be very difficult, very challenging, क्योंकि माउंटेन कहीं चैलेंजेस की बात करता है, रोड ब्लॉक की बात करता है, इश्यूज मसले की बात करता है। तो देखिए ये कार्ड्स की तरफ से आपके सवाल का जवाब है और अगर आप इस जवाब से रेजोनेट कर रहे हैं या फिर आप भी इसी चीज़ को किसी लेवल पे एहसास कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, तो ज़रूर चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे से समझें, चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे से जानें और बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से एक डिसीजन लें, चॉइस लें, क्योंकि जब हम ऐसे relationship में होते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, उस टाइम कितनी बारी हमें नहीं रियलाइज़ होता, लेकिन पाँच साल बाद, दस साल बाद बहुत बुरी हालत होती है लोगों की। I am in this profession, मेरे पास हर हफ्ते में कोई ना कोई एक इस तरीके की रीडिंग आती है जहाँ पे partner को इस चीज़ का एहसास होता है, वो इग्नोर कर रहे होते हैं, अवॉइड कर रहे होते हैं, लेकिन पाँच साल बाद, दस साल बाद एक थ्रेशोल्ड आता है और उस टाइम पे उनकी बड़ी बुरी हालत हुई होती है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, हर चीज़ को लिटरली ना लें, लेकिन अगर आप भी you know इसी तरीके की एक एनर्जी अपने relationship में महसूस कर रहे हैं तो चीज़ों को ज़रूर और जानने की कोशिश करें। और अगर आपको इस चीज़ का एक कॉन्क्रीट सबूत मिलता है कि यस वो चीट कर रहे हैं आपके साथ, तो आप जितना भी डिफ़िकल्ट हो इस relationship को छोड़ दें। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि Yellow Crystal को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके partner आपके साथ लॉयल हैं या फिर नहीं। और देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लवर्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि अभी हाल फिलहाल हो सकता है कि थोड़ा सा एक गैप, थोड़ा सा किसी भी लेवल पे एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है और इस डिस्टेंस की वजह कुछ भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आपके partner ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर आप किसी चीज़ को लेकर थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं, या आपके partner की इम्पल्सिव एनर्जीज हैं, या फिर ये भी एक रीज़न हो सकता है कि पीछे अगर आप बहुत पॉजेसिव थे, क्योंकि यहाँ पे हम आपके partner की बात कर रहे हैं तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके partner बहुत पॉजेसिव थे आपके, आपको लेकर, थोड़ा सा एक you know पोजेसिव थे आपको लेकर, और आपको ऐसे लग रहा है कि थोड़े से चेंजेस उनकी एनर्जीज में आ रहे हैं इसी चीज़ को लेकर। अब वो इतना ज़्यादा पॉजेसिव नहीं है और जब भी भी ऐसी एनर्जीज होती हैं तो हमें डाउट तो आ ही जाता है कि पता नहीं अब partner के मन में उतना love है या नहीं है, अभी भी कहीं उतनी feelings हैं या नहीं हैं। तो देखिए ये एक सिनेरियो रहता हुआ दिख रहा है। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा या फिर इसी के अराउंड चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी डिफर कर सकती हैं। वर्क का कार्ड कहता है या तो आपके लिए या आपके partner के लिए प्रोफेशनल फ्रंट बहुत इंपॉर्टेंट है, या फिर ये भी एक रीज़न रह सकता है कि अभी आपके partner अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने करियर पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और इसीलिए एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में रह रहा है। और यहाँ पे द लवर्स का कार्ड soulmate वाली एनर्जीज की भी बात करता है, twinflame वाली एनर्जीज की भी बात करता है। और आप लोगों के लिए देखिए कार्ड्स में से भी सोलमेट्स एंड twinflames के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि जो भी आप दोनों के बीच में अभी हो रहा हो या फिर पीछे हो रहा था, आप दोनों बहुत ही स्ट्रांगली एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और आपके partner को ऐसे लगता है कि आप उनके twinflame हैं, आप उनके soulmate हैं और बहुत ही एक डीप कनेक्शन, बहुत ही एक पास्ट लाइफ कनेक्शन वो आपके साथ महसूस करते हैं। और शायद इसीलिए बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट हरदम उनके मन में आपके लिए रहता है। कई बार क्या होता है, कुछ लोग उतने एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं या फिर वो सोचते बहुत ज़्यादा हैं, उतना उस तरीके से कह नहीं पाते हैं और फिर ऐसे लोग थोड़ा सा मिसअंडरस्टूड भी होते हैं। यहाँ पे देखिए बोट का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या आपके partner ट्रैवल कर रहे हैं या चीज़ें किसी लेवल पे आगे बढ़ रही हैं और पहले जैसी नहीं है, इसी वजह से एक डिस्टेंस आ रहा है और इसी वजह से कहीं आपके मन में भी ये ख्याल आ रहा है। यहाँ पे क्रॉस रोड्स का कार्ड कहता है कि आपके partner हो सकता है कि अपनी पर्सनल लाइफ में या अदरवाइज भी क्रॉस रोड्स पे अपने आप को पा रहे हैं, यानी कि उनको कुछ मेजर डिसीजंस अपनी लाइफ में लेने हैं, कुछ मेजर चॉइसेस लेनी है और कहीं उनके सामने कुछ ऑप्शंस हैं, कुछ चॉइसेस हैं और आगे क्या वो डिसीजन लेते हैं, क्या वो चॉइस करते हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी वो इतना टाइम आपको नहीं दे पा रहे हैं या you know उतना ज़्यादा जैसे बोलते हैं ना कि अटेंशन इस relationship पे नहीं दे पा रहे हैं, इसीलिए आपको ये थॉट आ रहा है। लेकिन यहाँ पे की का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज अगर आपके बीच में चल रहे हैं या फिर नहीं भी चल रहे हैं, चीज़ों को वो सॉल्व करके नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं और उनको ऐसा लगता है कि आप उनकी हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है और आपके साथ कनेक्ट करके उनको बहुत अच्छी फीलिंग होती है, एक पीस का एहसास होता है। और कहीं देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है डेस्टिन्ड अफेयर, पॉजिटिव आउटकम, तो कहीं उनको ऐसा लगता है कि आपका और उनका मिलना एक डेस्टिनी का प्लान है, ये डेस्टिन्ड कनेक्शन है। तो देखिए ये कार्ड्स यही कहते हैं कि बहुत श्योर हैं वो आपको लेकर, बहुत कॉन्फिडेंट हैं और बहुत एक स्ट्रॉन्ग feelings उनके मन में आपके लिए हैं, क्योंकि twin flame soulmates के कार्ड कहीं फिर से कहूँगी बहुत स्ट्रॉन्ग feelings और इमोशंस होने की बात करते हैं। twinflame में लिखा हुआ है union, duality, complement each other. Soulmates में लिखा हुआ है soul connection, partnership agreement, soul contract. तो देखिए सारे ही कार्ड्स कहते हैं कि वो आपके साथ लॉयल हैं। और देखिए अगर बीच में कुछ भी इशू आप दोनों के बीच में रहा जिसकी वजह से you know एक गैप आ रहा है अभी, तो यहाँ पे स्टिल नॉट ओवर यू का कार्ड कहता है कि वो आपसे ओवरकम नहीं हो पाए हैं अभी भी। अगेन मैं कहूँगी उनके मन में उतना ही आपके लिए प्यार है, उतनी ही feelings है। और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो तो देखिए बहुत ही क्लियर है कि वो इस relationship को आगे लेकर जाना चाहते हैं और बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर, इस कनेक्शन को लेकर। और यहाँ पे देखिए ट्राई अगेन का कार्ड कहता है कि अगर कुछ इश्यूज हुए हैं, देखिए जनरल रीडिंग है इसीलिए मैं दोनों ही पॉसिबिलिटीज़ बता रही हूँ कि अगर कुछ इश्यूज आपके आपके और उनके बीच में चल रहे हैं तो ट्राई अगेन का कार्ड कहता है कि वो बार बार चीज़ों को ट्राई करना चाहते हैं। और एक पोइम थी बचपन में, I don't know कि आपने कभी सुनी है नहीं सुनी है, try again till you succeed. तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज हैं, हो सकता है आपको मैसेजेस करते हैं। और यहाँ पे स्पिरिट बेबीज़ का कार्ड अगेन यही चीज़ को कंफर्म करता है कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आप दोनों के बीच में है और वो इस चीज़ को महसूस करते हैं, उनको इस चीज़ की रियलाइजेशन है। देखिए यहाँ पे मिरर का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा शायद आपको एक क्लैरिटी लाने की ज़रूरत है, थोड़ा सा एक कॉन्फिडेंस लाने की ज़रूरत है और एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहने की ज़रूरत है। अगर किसी भी तरीके का मिसअंडरस्टैंडिंग चल रहा है, अगर नहीं चल रहा है, आपने सिर्फ फन में इस चीज़ को जानना चाहा है तो बहुत ही पॉजिटिव आपका आंसर है कि उनके लिए आप उनके soulmate हैं, twinflame हैं, पास्ट लाइफ कनेक्शन है, तो बहुत एक स्ट्रॉन्ग feelings उनके मन में आपके लिए हैं। और अगर कुछ इशू मसला चल रहा है तो थोड़ा सा क्लैरिटी रखने की ज़रूरत है, थोड़ा सा चीज़ों को और जानने की ज़रूरत है, क्योंकि उनकी तरफ से कुछ भी ऐसे नेगेटिव एनर्जी नहीं है या फिर किसी भी तरीके की चीटिंग नहीं है। नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मन में बहुत ज़्यादा सोचते जा रहे हैं, ओवर इमोशनल हो रहे हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं, ओवर सेंसिटिव हो रहे हैं, छोटी छोटी सी बातों को बहुत बड़ा बना रहे हैं, छोटी छोटी सी चीज़ों को लेकर हर्ट हो रहे हैं और इसीलिए relationship में इश्यूज मसले हो रहे हैं, या फिर सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, या फिर एक practical realistic attitude approach missing है। तो कहीं हार्ट और माइंड का एक बैलेंस लेकर आएँ, इमोशनली स्ट्रॉन्ग करें और कहीं एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहें, क्लैरिटी लेकर आएँ। और अगर आपके मन में भी पाइल थ्री partner के लिए love है, प्यार मोहब्बत है, तो इस relationship को आप आगे लेकर जा सकते हैं, इस relationship को फर्दर आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और आपके partner की एनर्जीज मैंने आपको बहुत क्लियरली बताई और आपके सवाल का जवाब भी मैंने क्लियरली आपको बताया है कि यस, वो आपके साथ लॉयल हैं और वो चीटिंग नहीं कर रहे हैं आपके साथ। तो ये था पाइल थ्री आप लोगों की रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।